कि अधिक स्मार्ट क्लास में आपको पास्वावत है और एक्सली क्लास में आज आखरी क्लास भी है और पुछ अलग चीजे पड़ेंगी जैसे कुछ फारूमुले हैं जो आपको पढ़ाऊंगा जैसे राउंड हो गया चलिए विंडों के साथ आर और एक्सली ओपन के लिए से एक्सली का मतलब क्यों जानते हैं यहां यहां का मतलब होता है कि तवर यूज के जाता है यहां कामा करें चार नहीं होगा है काँको यहां था जाएगा है यहां हो जाएक है अगर दिवाइड होगा है कि देगा पचीश नहीं करता है कि आगे आने वाला कौन सा ऐसा नंबर जो चार से बढ़ जाए कि अगर कोई नम्बर कर जाता है तो वहीं सर बन जाता है नहीं करता है सेलिंग का काम होता है सेलिंग फर्मूले का काम ही होता है कि उसे बाद कौन सा जीट आएगा जो से कड़ जाए मालों यहां पर लिगा होगा 27 और कामा 5 याप 5-27 कड़ेगा तीशा है क्या आएगा ओप सब्सक्राइब किसका आदत है सेलिंग यहीं करता है इसके ठीक अपोजिट है प्लूर क्या होता है कि अगर चार से पचीश कड़ गया तो नहीं कटा तो पीछे अगर प्लूर का मैं और चोविस का रहेगा तो चोविस से आएगा तो यहीं कटा तो पीशी का दूड़ेगा और सेलिंग वे आगी अगी नहीं आया चलिक दो फार्मूले हैं सबसे पहले फार्मूला लगेगा अरे यार बंतो जाओ रहें इक वेट टू मैं तो जूम कर दे रहा है इक वेट टू सेलिंग अगर कर दिया यहां डाल दिया 25 कामा पांच इसका अंसर क्या होता है यह पचीस आएगा पचीस आगा तो इक टूड़ टू सेलिंग पची 26 कामा पांच अब क्या अंसर आएगा नहीं सेलिंग आगे ढूंता है ना और वही अगर इकल टू फ्लोर लगा रहे तो लोड प्रेकट ओपें 27 कामा पांच इसका अंसर क्या आएगा चुक्कि पीशे कर दोंता है आया सुनिया प्रीपल सी पे बहुत फ्रीमस फालम्दा है जो रिक आता ही नहीं लिख दिए आपने तरीके से तरीका समझ गाना अगला जो फालम्दा मपढ़ेंगे उसका नाम है क्या नाम है राउन का मतलब जानते हैं हम लोग राउन का मतलब होता है कि किसी चीज़ को एक नियर एपाउट किसी वैलू तक पहुंचाना जैसे कि आपने बच्पल से पढ़ा भी होगा अगर एक लिखावा वान पॉइंट सेवन फाई इसको एप्रॉक्स में हम दो मान सक इसको भी दो मान सकते हैं कि अगर निखावा वान पॉइंट पॉइंट पॉर नाइन इसको नहीं मानेंगे इसको वन मानेंगे यानि पच्चास दिपांच से ज्यादा होगा तो एक रुपया बंजाए ना अब पांच से कम रहेगा तो जीरो रुटा होगा अगर दो पांच नहीं तो पचास होगा या पचास से जदिक होगा तो पचास से कम हो जाते तो फिर रूट या कई बार देखा होगा आपने कि अगर यह आप रिखा हुगा है वन पॉइंट वन पॉइंट से बनाइन और यह कहा जा रहा है कि एंसर वन डेस्मल प्लिस पिलाईए एं लेकिन एक गल्की है यहां पर जाता है तो जाता है तो पैसा नहीं देगा अब पांस या पांस उपर तो पैसा देखे जाएगा लेकिन एक रुपए देगा तो अगर 1.7 रिट्टे 9 को भटा रहे तो नाइन पांस से बड़ा है ना तो बगलवाले की यह इक रुपांस से जाएगा यह उन पॉइंट एट है वन पॉइंट शेवन नेकों माँटे लोगता करो तो नंदा 1.5 बढ़ा है अच्छा इंगीता कुन बढ़ा जोंगी 1.5 1.3 1.5 लखी 1.5 बढ़ा है कैसे प्रूब करेए खड़ो जाए कैसे बढ़ा है लूब करें तो आप जानते हैं डेस्मिन के बाद कोई अनक लिखा हुआ है उसके पीछे आप कितना भी जीदो लगा सकते हैं एक रुपा 50 परिशा है और एक रुपा 30 परिशा है को से जादा है एक रुपा 50 परिशा यानि यही बड़ा है बैड़ जाए क्लिर करते हैं तो समझ ना क्या दूप्जा करना है ना राउंड का मतलब यही होता है बच्छे लोग कर लेते हैं जैसे मालो हमें लिख दिया हमने इकोई टू राउंड चले लिग दिया एक लेकट ओपर और हमने लिग दिया यहां पर वन पाई पाइफ कामा करके नंबर तो आप दिखेगा वन थाइफ तो आपका पहले वन थाइब यहां पर माइन डाउंड को द्यान डेगा जैतर दो अधिक रहेगा क्या है अगर एक अंधू होता तो पांस की बात करते थीन होगा तो पांस की बात करेंगे चारंग होगा तो और यहां कितना की बात की गई है तो दो सब्सक्राइब 50 से अधिक होगा तो पच्छास से कम होगा तो एक गोर पर देखनी जाएगा पचपन है 50 से बड़ा है कि छोटा है बड़ा है एक मत लिक जाएगा न सबाधा और अपनी जोड़के जाएगा यहां क्या बचेगा घ्लाइक तरो भुटेगा अगर हम अपनी जूड़ी चले यहां सोड़ पार रखें ते आ पना यानि कि दो सो आना चाहिए इसका है लेकिन अगर वह लिखते इक्वाल टू राउंड ब्रेकेट ओपे और लिख दिया 149 कामा माइनस तू अब क्या अब क्या अब क्या है क्या अइसर आएगा दो और व्यक्ताइब आप दो कहा आएगा है अब कर दो रहता तब क्या होता है माना दो रहता तब सिर्फ दो अंग को दिया जाता है तो दो अंग को पचास नव इस बड़ा है तो तो यह पुझी को जाएगा नहीं देख आएगा तो पांद तो ऐसी रहेंए गए दो आएगे इसंगों गवक्ताइगा और तो यह जाएगे अटिव जाएगी आएगे यह आएगे जब अब लोग किर फंस हो एक पांच से क्या दूपांच से बड़ा है क्या दूपांच से बड़ा है बढ़ा है नहीं सोटा है यानि जाएगा कुछ तेक नहीं जाएगा है अब इस्टासा नहीं हो सकता है इसलिए मैं सुझता हुग आपको बता दूमें तीन फारोले बहुत इंपॉर्टेट इंटर यूज करेंगा शेलिंग और इनका एक और पावर होता है क्या होता है एप पावर इक वर टू पावर ड्रैकेट ओपें फॉर कामा तू लिए ए पूर का पॉर का इस्वार क्या होता है अगर वही यहां पर तू के लिख देंगे तो पूर का वार है मैं कि नहीं कि हो जाएगा अग्या अप्रेश द्रफार सिरी का मतलब वहीं अंकर कुतिनी बार मैं मंट्राय प्लॉगा और गुड़े प्लॉट अब चाड चौ आप लुटुव को सोला और शोल चॉब और शूब को 64 ए और पावर दो है यह निए पाच गुड़े पाच अब पावर तीन है तो गुड़े पाच इसको हम बोलेंगे है तो गतिए सब्सक्राइब को उसे मंटिपाई करिए लिखा हुए है इसे उसाङों तो तो बस ये चार आपको यूज करने हैं अब को जाएगा तुम्हें कभी पढ़ाता दोंगा कभी कि कुछ आएगा रिमांक में बता दिया करूंगा तो आज के लिए इतना ही थेंगी बदाते हैं क्या